हेलो फ्रेंट्स में सुसांत मेरा चैनल का नाम एलिवेटर टेक्निशन SS मलिक प्लीज चलिए दोस्तों आज जो एलिवेटर ब्लोग शुरू करते हैं हेलो प्रेंट्स में सुसान्त मेरा चेनल का नाम एलिवेटर टेक्निशान एसेस मलिक दोस्तों मैं आज एक लिप्ट का फॉल्ट देखने जा रहा हूं वो जो मेरा कंपनिंग का लिप्ट ही इसुब गुड़ा एरिया में एक लिप्ट है अभी मेरे को कॉल आया उदर में यहां से मेरे को बस पकड़के जाना पड़ेगा जो मेरा बस रहता है 19 M और 19 में कुछा भी बस में भी आप जा सकता महित्री भवन तक और महित्री भवन से मेरे को दूसरा बस जो टेन एज में बैटके युशुब गुड़ा में उताना पड़ेगा और देखिए दोस्त अभी फिल्याल में आके इदर पहुंच गया वो क्लाइंट का घर में अंचिली ये लिब तो अभी पूरी तरह से अची तरह से उपर से निच्चे तक आभी मैं चेक करा हूँ कर रहेए लेकिन क्लाइट ने ईंफर्म किया था नहीं चैल रहे節 करके तो साइद रंग इंफर्माशन हो सकता अभी मैं अपना क्लाइंट से बात करके में दूसरी साइड में मेरे को जाना पड़ेगा दूसरी साइड में भी एक कॉल आया वो जो मर्सिटी बेंज शोरूम रहता है उदर भी एक लीप्ट है वो अटो डॉर डॉल डॉर का जो माधापूर में उदर भी मेरे को जाके देखना पड़ेगा वो लिप्ट का क्या प्रॉब्लेम आया कि अहां ठीक है हेलो दोस्त चलिए अभी एक दूसरा साइड में मर्सिटीज बेंज शोरूम है उसमें हमारा लिप्ट लिप्ट का प्रॉब्लेम आया अभी चलिए इधर में इसा पीछे साइड में जा रहा हूं प्रॉब्लेम आया और मैं कोशिश करेगा वो पाल्ट पाइंडिंग साल्व करने के लिए कि अंदर एंट्री करना पड़ेगा अभी देखिए अभी इसका बिल्डिंग आया यह दिखिए मर्सिटीज बेंज का अभी चलिए अभी हमारा जो मेशिन रूम है मेशिन रूम में देखेगा अभी पैनल खोलके उसमें क्याप फॉल्ट आया कि अभी देखिए कि यह जो कंट्रोलर है यह नाइन एसस ब्याप का कंट्रोलर रहता है इसमें आक्चुली फॉल्ट तो दिखाई दे रहा है जो डाट मेट्रिक्स है ओ लेडि इसको उसका जो मेंशेप्टी है मेंशेप्टी काट हो गया अभी देखिना है अभी लिफ्ट कंट्रोलर में अभी तो वह चार बता रहे ठीके दोस्तों अभी इसको में मेंशेप्टी शर्टिंग करके जो रहता है उसका निचे टीपी के इसमें जो मेंशेप्टी का रहता है करना पड़ेगा और कार्ट में जाके मुझे देखना पड़ेगा उसका अच्डुलि क्या फ़ल्ट क्यूं आया अभी देखे ये जो टीबी के है ये अलेडी में सी प्लॉस और सी वान शर्ट करके अभी लीप्टी फ़ंक्शन कराएगा मेंटेनंस मोड में अभी देखिए ये तो पूरा सब सेफ्टी आ गया अभी लिप्टी फाइनाल मारा मतलब उसको डाउन डारेक्शन लेके अभी मेरेको काट अब के अंदर जना पड़ेगा चलिए दोस्तों अभी काटब में देखेगा अभी उसका चलिए दोस्तों अभी काटब के उपर जाके चेक करना पड़ेगा आखिर क्या प्रॉब्लम है अब मेरेको तो लग रहा है जो सेप्टी अपेंड फाइनल में फाइनल मारता है जो डाउन में रहता है जो क्लाज स्विच उसको थोड़ा चेक करना पड़ेगा यह सब बाराबर है चैनल कि अग्यों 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 अभी जो इसका फाल्ट फाइंडिंग था यह रिजिन मेरे को मिल गया और यह अखिर में यह लिप्ट इअभी रन्निंग पोसिशन में आए गया दोस्तों इसका जो में फाल्ट था इसका इसका जो mother card रहता है वो mother card का fault था वो mother card हम replace करने के बाद अभी lift चालू हो गया actually इसका जो main problem था door level में open नहीं हो रहा था वो बीच में middle position में open हो रहा था एक door और ये up final down final मार रहा था इसका main reason ये card ही था अभी दोस्तों अभी जो चीज हम fault finding करने के बाद और card replace करने के बाद ये lift चालू हो गया दोस्तों देखिए दोस्तों आगे में ऐसे आप लोग को एक एक ना वीडियो दिखाते रहेगा और आप लोग के लिए कुछ knowledge ये lift के बारे में देने के लिए कोशिस करूंगा दोस्तों लेकिन आप एक बार मेरा वीडियो देखके वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल सब्सक्राइब कीजिए जरूर्ट क्यूंकि आप एक बार मेरा चैनल को सब्सक्राइब करेगा तो मेरे को थोड़ा इंस्पार मिलेगा दोस्तों और आगे में नायना वीडियो जो लिप्ट के फॉल्ट फैंडिंग के साथ आपको एंटर्मेंट भी कराएगा है देखिए दोस्तों अभी तो हमारा आज इधर टाइम हो गया हम अभी निकलने वाले हैं अभी रूम जाने वा कितना संदर लग रहे हैं और यह जबर्दस्त लाइटिंग के हिसाब से बिल्डिंग कितना महले का और कितना खुबसरत लगता है दोस्तों अभी आप लोग इसको एंज़े करते रहे हैं और दोस्तों मेरा जो चैनल का नाम है एलिवेटर टेक्निशन एसेस मलिक जरूर दो दोस्तों फिर मिलेंगे नेस्ट वीडियो में तब तक जय हींद जय भारत नमस्ते गुड़ बाई